गुड इवनिंग छात्रों, मैं आपका शिक्षक दीपक सिंह। और SWOT Analysis का अर्थ बताएँ। ये अक्सर एक नंबर का सवाल Samanaya Adharik Vishaya से आपको पूछा जाता है और जीवन के लिए भी SWOT Analysis आपको आगे भी लाइफ में काम आएगा। ये एक बीबीए में भी और एमबीए में भी अगर आप देखेंगे तो ये SWOT Analysis का अर्थ पूछा जाता है। यहाँ तो खैर एक चैप्टर में आपको एक पेज में ही बताने को कहा गया है, लेकिन आगे आप पढ़ेंगे तो ये लंबा रहेगा। फिलहाल तो हम लोग शॉर्ट में इसका कॉन्सेप्ट जान देते हैं, ये है क्या चीज़। SWOT मतलब यस, देखिए यस का मतलब होता है शक्तियाँ, स्ट्रेंथ। और स्ट्रेंथ का मतलब अगर आप कोई परियोजना लगा रहे हैं या कुछ भी, आप मान लीजिए एक ठेला भी लगा रहे हैं, तो आपके अंदर अपनी will power होनी चाहिए कि नहीं साहब कोई भी काम ख़राब नहीं है और उसकी लोकेशन वगैरह भी ठीक है, अपनी सब ठीक है, आर्थिक रूप से एक तरह से आप सशक्त हैं। और दूसरा ओ का मतलब है अपॉर्चुनिटी। अपॉर्चुनिटी का मतलब ये है कि जैसे कि आपने अगर कोई अपना बिजनेस लगाया, मान लीजिए मैं छोटा सा एग्जांपल ले लेता हूँ, एक कोई भी एग्जांपल ले लें आप, आप अपना एग्रीकल्चर का ही ले लें, तो अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटी मतलब होता है कि जो अवसर मिले, जैसे कि कभी-कभी किसान को अवसर मिलता है कि वो दाल बोले, सरसों बोले, धान बोले, तो ये भी किसान भी एक उद्योगपति है, ये हमेशा याद रखिएगा आप लोग। मैं हमेशा किसान को उद्योगपति ही कहता हूँ, मानता भी हूँ। और भारत हमारा गाँव का देश है, इसलिए ग्रामीण विकास से संबंधित ये पेपर भी है, Samanaya Adharik Vishaya का ग्रामीण विकास। और इसमें किसान ही मुख्य रूप से टारगेट है और उसी के लिए सारी चीज़ें हैं। तो अपॉर्चुनिटी का मतलब हुआ कि आप उसको अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए कि अवसर मिलना, जैसे कि जहाँ अवसर मिले तो आप उस अवसर को छोड़िए ना। जैसे आप जीडी का इम्तहान दे रहे हैं, आपका एसएससी में सिलेक्शन हो रहा है, तो जहाँ भी आपको अपॉर्चुनिटी अच्छी मिले वहाँ आप जाएँ। और अगर यही व्यवसाय में देखा जाए तो अपॉर्चुनिटी जैसे कि दुकान खोल रहे हैं आप, कोई नया फैशन आ गया तो उस हिसाब से उसका माल आप अपना चेंज करें। तो weakness, W for weakness, weakness कमजोरी है, मतलब अपनी कमजोरियों को आप जानते रहें कि आपकी कंपनी की जो है या छोटी दुकान जो भी है, इसकी परिवहन क्षमता कैसी है, कच्चा माल कहाँ से आएगा, मार्केटिंग कैसे की जाएगी, उसकी बजट कैसे होगा, उसका मैनेजमेंट किस तरह से किया जाएगा। तो ये आपकी एक तरह से जो संर, जो आपका ढांचा है और वो आपका उस तरह से मतलब रहना चाहिए जैसा कि बाज़ार में है। और आखिरी इसमें जो टी है, टी से कई लोग चुनौतियों को भी कहते हैं ट्रिक्स, और कुछ लोग थ्रेड भी कहते हैं। थ्रेड का मतलब डर और चुनौती। तो लगभग डर और चुनौती से ये तात्पर्य यही है कि आप जो बाज़ार में जब अपना प्रोडक्ट लेके उतरेंगे तो वहाँ पर आपको तमाम तरह की चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा। एक तरह से एक डर भी है, रहेगा कि आपका जो है बाज़ार में कहीं उत्पाद पैकेजिंग से या क्वालिटी से कहीं मात तो नहीं खा रहा है। तो इस चीज़ चारों चीज़ों को आप SWOT आप जो है ले के बाज़ार में जब जाएंगे, उतरेंगे अपना या प्रोजेक्ट लगाएंगे, तो जो भी रहेगा ज़िंदगी में भी आप देखें तो SWOT Analysis की हर जगह ज़रूरत है, क्योंकि आपको अपने परिवार में काम करना रहता है तो शक्तियों की भी आवश्यकता होती है, अवसरों की भी आवश्यकता होती है कि कहाँ से दो रुपये कमा लिया जाए और बाल बच्चों को पढ़ा लिया जाए, और कमजोरियाँ भी आपको अपनी जाननी होती हैं। अगर फैमिली में मैं लूँ इस चीज़ को तो ये देखें तो आप कमजोरियाँ भी हैं, यही चीज़ आप व्यवसाय में जोड़ दीजिए। थ्रेट डर भी रहता है कि बच्चा पढ़ पाएगा, कहीं फेल नहीं हो जाए, तो उसी तरह से आपका उत्पाद कहीं पास ना हो जाए, फेल हो जाए। तो उत्पाद आपको अगर आप अपना बच्चा समझ के मार्केट में लॉन्च करेंगे या आप अपना काम करेंगे तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। और SWOT Analysis ये आप MBA की बुक में या BBA की बुक में, मैनेजमेंट की बुक में भी इसको आप देख सकते हैं। और इसको पढ़ना चाहें तो SWOT Analysis आप टाइप करके गूगल पे आप आराम से इसको समझ सकते हैं क्या है। मैं ये नहीं कहता कि आप इसी वीडियो समझें, लेकिन थोड़ा और भी आप इसका चाहें तो पढ़ सकते हैं। लेकिन Samanaya Adharik Vishaya में आपके लिए सिर्फ यही पूछा जाएगा SWOT Analysis क्या है, इससे आप क्या समझते हैं, ये ये मतलब इसका अगर हम देखें तो यही है। शक्तियों और कमजोरियों का अर्थ क्या है, मतलब वही SWOT Analysis क्या है, इसी तरह का आपका सवाल है। तो छोटे-छोटे वीडियोस में हम इसको लेने की कोशिश कर रहे हैं छात्रों। और आज का यही Samanaya Adharik Vishaya का छोटा चैप्टर सामान्य की SWOT Analysis, what is SWOT Analysis, और पर्यावरण, ग्रामीण विकास, उद्यमिता का विकास में करीब 130 वीडियो हैं, जिसमें से बहुत काफ़ी हैं, सफिशिएंट हैं। और इसको अगर आप थोड़ा-थोड़ा सुनते रहेंगे तो निश्चित रूप से इसमें आपको कोई नकल की आवश्यकता नहीं होगी, आराम से पास होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद छात्रों आपका।